आज के टाइम में काफ़ी ज़्यादा क्रिएटर्स हो चुके हैं यूट्यूब पर, डेली लाखों वीडियोस अपलोड होती है, इससे ऊपर ही क्राइटेरिया में वीडियोस अपलोड होती होंगी। मतलब यहाँ पर अगर देखा जाए, अगर हम लोग एक टॉपिक को सर्च करते हैं तो उसकी लाखों वीडियोस हमारे सामने आ जाती है, तो उसमें हमको चूज करने में बहुत सी प्रॉब्लम्स होती है कि कौन सी वीडियोस हम देखें। पहले के टाइम में ऐसा था कि हमको सिर्फ इन्फॉर्मेशन चाहिए होती थी, हम क्लिक करके देख लेते थे, that's it. लेकिन आजकल क्या है, जितना अट्रैक्टिव हमारा thumbnail होगा हमको लगता है कि उतनी ही अच्छी वीडियोस अंदर मिलेंगी, इसलिए हमको प्रोफेशनल thumbnail बनाने चाहिए। अब प्रोफेशनल thumbnails का मतलब ये रहता है कि अगर आप thumbnail बना रहे हो उसमें कोई भी क्वालिटी आपको देखने को नहीं मिल रही, टेक्स्ट अच्छा नहीं है, बैकग्राउंड अच्छा नहीं है, आपकी फोटोज अच्छी नहीं है, ब्लर है, सारी कुछ चीजें ब्लर हैं, तो अगर कोई भी यूजर आएगा तो उस पर क्लिक नहीं करेगा। दोस्तों यहाँ पर अगर मैं अपनी बात करूं, अगर मैं कोई भी टॉपिक सर्च करता हूं और वीडियो देखना चाहता हूं लेकिन उस पर मुझे thumbnail ही बेकार लगेगा तो अंदर की मैं वीडियो देखूंगा नहीं। जाहिर सी बात है, अगर आप कोई चीज खरीदोगे उसकी पैकेजिंग अच्छी तब आप उस चीज को ले लोगे, भले ही अंदर कैसा भी प्रोडक्ट हो आपको मतलब नहीं है। लेकिन आप क्या करोगे, अगर कोई भी चीज खरीदने गए हो, आपने देखा कि पैकेजिंग उसकी गंदी है, कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा, धूल मिट्टी पैकेट पर लगी हुई, तो आप नहीं खरीदोगे, सोचोगे काफी ज्यादा ओल्ड मटेरियल है या फिर प्रोडक्ट अच्छा नहीं होगा। सेम वैसे ही चीजें हमारी वीडियोज और thumbnail में होती हैं। अगर आप वीडियो सर्च कर रहे हो उसमें thumbnail काफी अच्छा, काफी अट्रैक्टिव मिल गया तो आप उसको क्लिक करके देख लोगे। हाँ, हालांकि अंदर का प्रोडक्ट भी अच्छा होता है लेकिन आप क्लिक जरूर करोगे। लेकिन वीडियो का क्वालिटी कितना भी अच्छा हो, वीडियो का प्रोडक्ट अंदर का कितना भी अच्छा हो, लेकिन ऊपर का अगर thumbnail अच्छा नहीं तो यार कोई क्लिक ही नहीं करेगा, और क्लिक नहीं करेगा तो आपके चैनल पर व्यूज नहीं आएंगे, और जब व्यूज नहीं आएंगे धीरे धीरे आपका चैनल हो जाएगा डाउन, उसकी ग्रोथ होगी नहीं, तो आपका चैनल डिलीट करने की कगार पर आ जाएगा। आप यही सोचोगे यार जो मैंने चैनल बनाया था उसमें कोई भी व्यूज नहीं आ रही, कोई भी ग्रोथ नहीं हो रही, तो आपका जो मोरल होता है वो डाउन हो जाएगा, डिमोटिवेट हो जाओगे, इसलिए आप अपना चैनल डिलीट भी कर सकते हो। लेकिन अब यहीं पर मैं आपको अब इसका तरीका भी बताने वाला हूं। अभी मैंने प्रॉब्लम्स के ऊपर बात की, अब इसके सॉल्यूशंस के ऊपर बात कर रहा हूं। देखिए, आप वीडियो का जो प्रोडक्ट होता है वो काफी अच्छा देते हो, ठीक है, उसके अंदर क्वालिटी काफी अच्छी होती है, इन्फॉर्मेशन भी काफी अच्छी दे रहे हो, लगभग बहुत ही अच्छी दे रहे हो स्टार्टिंग के मुताबिक, या फिर आपका कितना भी चैनल पुराना हो आप अच्छी इन्फॉर्मेशन दे रहे हो। लेकिन अगर आप thumbnail भी बना पा रहे हो बट अपलोड करते हो उसका thumbnail ब्लर हो जाता है, क्योंकि यूट्यूब की क्वालिटी ऐसा हो जाता है ना, जब आप thumbnail अपलोड करोगे तो ऑटोमेटिक ब्लर हो जाता है। प्रॉब्लम्स होती होंगी कोई फिर, या फिर आपकी क्वालिटी अच्छी नहीं होगी पहले से thumbnail की और उसको अपलोड करने के बाद गड़बड़ हो रहा हो। इसलिए आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको क्या करना है, प्ले स्टोर पर आना है दोस्तों। जैसा जैसा मैं बता रहा हूँ आपको वैसा वैसा काम करना, आपका thumbnail पूरी तरह से एचडी क्वालिटी में जाएगा। आपको प्ले स्टोर पर आना है, यहाँ पर आपको लिखना है remini, R E M I N I, remini लिखना है। यहाँ पर ये वाला एप्लीकेशन मिल जाएगा। फिलहाल के लिए मैंने पहले से इसको डाउनलोड किया हुआ है, इसलिए यहाँ से ओपन कर लेंगे। आपको इंस्टॉल करना है। जब आप इसको ओपन करेंगे तो आपने जो भी thumbnail बनाया, यहाँ पर मैं आपको thumbnail बनाना नहीं बता रहा हूँ। अगर आप कमेंट करोगे कि सर thumbnail कैसे बनाया जाता है, इसके ऊपर भी एक वीडियो बनाइए, तो मैं इसके ऊपर एक प्रॉपर वीडियो बना दूंगा। फिलहाल के लिए यहाँ पर मैंने पहले से thumbnail बनाया हुआ है। अब क्या करना है, thumbnail की क्वालिटी अभी आप देख लीजिए किस तरह से है। आपको यहाँ पर दिख रहा है, यहाँ पर आपको कुछ एड्स देखने को मिलेंगे क्योंकि इनका जो रेवेन्यू जनरेट होता है वो एड्स से ही होता है। आप इसको खरीद भी सकते हो, फ्री मोड पर भी यूज़ करना चाहो तो वो कर सकते हो, लेकिन आपको एड्स देखने पड़ेंगे। फिलहाल के लिए ऐड आ जाता है, मैं स्किप कर देता हूँ। अब यहाँ पर आप thumbnail की क्वालिटी देख सकते हो दोस्तों किस तरह की है। अब अगर आप ऐसे वीडियोस में अपलोड कर दोगे thumbnail तो ज़्यादा क्वालिटी अच्छी नहीं आएगी और मैं भी कोई ज़्यादा क्लिक ना करे। लेकिन अब इसी को आपको देखना क्या करना है, मैं इसको अब इन्हेंस करता हूँ क्वालिटी, जो जो मैं प्रोसेस बता रहा हूँ आपको क्या करना है, वॉच एड्स आएगा आपको देख लेना, फिर क्वालिटी आपको इंक्रीज करनी। क्वालिटी इंक्रीज करने के बाद आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर बैकग्राउंड ब्लर हो जाता है, पीछे का बैकग्राउंड ब्लर हो जाएगा, आपकी जो सब्जेक्ट की फोटो है वो हाईलाइट हो जाएगी। आप चाहो तो अगर टेक्स्ट को बैकग्राउंड में ब्लर रखना चाहते हो तो रख सकते हो, अदरवाइज इसको भी ऑफ कर सकते हो इसकी मदद से। इसके बाद थोड़ा सा कलर अप डाउन हो जाता है, आप इसको भी मैनेज कर सकते हो। ओवरऑल आप यहाँ पर एप्लीकेशन को देख लेना, मैं किसी भी तरह से इस ऐप का प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, मेरा जो एक्सपीरियंस है उसके तौर पर यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ। इसके बाद आपकी क्वालिटी देखिएगा काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस हो जाएगी। जब क्वालिटी इन्हेंस हो जाएगी, अब आप यहाँ पर इसका रिजल्ट देख सकते हो, पहले की क्वालिटी क्या थी और अब की क्वालिटी क्या है। अब इसको आप डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद भी आपको कुछ एड्स देखने को मिलेंगे। इसके बाद जब आप अपनी वीडियो पर ये वाला thumbnail लगाओगे तो पहले से ज़्यादा क्वालिटी इंप्रूव होगी। और अब जब पहले से क्वालिटी इंप्रूव होगी तो जहां पर आपके 100 व्यूज आ रहे होंगे, मैं एग्जांपल के तौर पे बता रहा हूं, जहां पर आपके 100 व्यूज आ रहे हैं वहां पर आपके डबल व्यूज हो जाएंगे। अगर यही thumbnail आपकी क्वालिटी अच्छी नहीं होती तो शायद 100 के वो 50 व्यूज भी रह जाते। तो इस तरह से जब भी आप अपना thumbnail बनाएं, thumbnail बनाने के बाद आप अपनी फोटोज को, thumbnail को remini भी कर सकते हो। और यहाँ पर मैं यहाँ पर सिर्फ thumbnail की बात नहीं बता रहा हूँ, आप अगर अपनी कोई फोटोज पोस्ट करना चाह रहे हो सोशल मीडिया पर, चाहे Instagram हो, चाहे व्हाट्सएप स्टेटस पर लगाना हो, चाहे फेसबुक पर, आप अपनी फोटोज को क्लिक करने के बाद अगर आप remini कर लोगे तो इसकी भी क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस हो जाएगी। अगर आप चाह रहे हो कि आप इसका अभी प्रूफ लेना चाह रहे हो तो कोई भी अपनी फोटोज आप ऐसे उठा लो जो आप पोस्ट करना चाह रहे हो और उसके बाद remini कर लो। जब remini करने के बाद आपकी क्वालिटी इंप्रूव होगी, आपके चेहरे पे जो स्माइल आएगी वो इस वीडियो को लाइक करने का और चैनल को सब्सक्राइब करने का कारण बन जाएगी। अभी आप जाकर पहले करो, उसके बाद अगर आपकी क्वालिटी सच में इन्हेंस हो जाए तो आकर आप चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में thank you लिख दीजिएगा। मिलते हैं नई वीडियोस के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, जय श्री श्याम।